कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए AARAMBH EDUCATION।
नमस्कार दोस्तों, welcome to Aarambh education empowering aspirants. देखिए, आज की वीडियो में हम लोग godhannyayyojna वाला टॉपिक कवर करने वाले हैं, जिसमें ये हालांकि लागी तो लागू तो ये 20 जुलाई, अ, 2020 को ये हो गया था, लेकिन इसमें धीरे-धीरे करके कुछ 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 जो है, एक तो आंकड़े अपडेट हुए हैं, दूसरा प्रावधानों के बारे में भी मैं आपको एक बार विस्तार से बताना चाहता था, क्योंकि एकदम मतलब बहुत महत्वपूर्ण योजना है सरकार की, बहुत प्रमोट भी कर रही है सरकार। बिल्कुल इस योजना ग्रामीण विकास से संबंधित योजना है, आपके पेपर में आने का एकदम चांसेस है, काफ़ी संभावना है कि आपके पेपर में इससे सवाल पूछा जाए। तो आपको एकदम शॉर्ट में ऐसा नहीं कि वन लाइनर पूछ देगा, इसमें इसमें आपको कथन कारण वाले पूछेगा, तो सारे उद्देश्यों को एकदम प्रमाणिक तौर पर मैं आपको बताना चाहता था, जो गवर्नमेंट के जो डॉक्यूमेंट जारी किया गवर्नमेंट ने, उसके हिसाब से फिर आपको प्रमाणिक आंकड़े और प्रमाणिक इसके उद्देश्य वगैरह मैं सारा चीज़ आज के वीडियो में कवर करने वाला हूँ। ये योजना छोटी-मोटी योजना नहीं है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट योजना है, तो आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से वो योजना जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। समय-समय पे कुछ-कुछ अपडेट्स भी हुए हैं इसमें, अभी वर्तमान में आंकड़े भी बदले हैं, तो ध्यान से इसको नोट करिएगा। अगर आपको मेरा प्रयास पसंद आ रहा हो, वीडियो अच्छे से लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लग रहा है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं फिर। godhannyayyojna, तो इस योजना की सबसे पहले तो शुरुआत कब हुई थी, तो 20 जुलाई 2020, 20/7/2020 ऐसे भी याद रख सकते हो। एक चीज़ और याद रखना इसमें, हरेली त्योहार के दिन स्टार्ट हुआ था, हरेली त्योहार के दिन इस शुरुआत हुई थी इसकी। दिन याद रखना 20 जुलाई 2020, यानी डेट अगर पूछे तो। सबसे ज़्यादा इसमें महत्वपूर्ण है आपका उद्देश्य जो है ना, वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखो उद्देश्य क्या-क्या है। पहला, पशुपालकों की आय में वृद्धि करना। पशुपालकों की आय में वृद्धि करना, जो पशुपालक है, देखो जो एक चीज आपको बता रहा हूं मैं, जो भारत की जो, अ, भारत जो है वो ग्राम गांव में बसता है। क्यों? क्योंकि जैसे छत्तीसगढ़ की बात करें हम लोग, छत्तीसगढ़ की 80% जनसंख्या जो है ना वो कृषि कार्यों पर निर्भर है। तो अगर आपको छत्तीसगढ़ का विकास करना है तो कहीं ना कहीं उसकी शुरुआत ग्रामीण क्षेत्रों से आपको करनी पड़ेगी। जो योजनाएं लानी हैं उसमें आपको ग्रामीण क्षेत्रों के लिए योजनाएं लानी पड़ेंगी, तभी जो है वो बेसिक रूट लेवल पे जाके आप चीज़ों को डेवलपमेंट कर सकते हैं, स्टेट को डेवलप कर सकते हैं, क्योंकि आपकी मैक्सिमम जनसंख्या जो है वो ग्रामीण क्षेत्रों पे निर्भर है। इसीलिए आप जो भी योजनाएं देखेंगे सरकार की, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा योजनाएं कहाँ पे, किस पे फोकस्ड रहता है, ग्रामीण क्षेत्रों पे। आप बोलते हैं बेरोजगारों के लिए या रोजगार से संबंधित योजनाएं जो है छत्तीसगढ़ सरकार बहुत कम लाती है, आपका परसेंटेज ही दस परसेंट है, और गवर्नमेंट वोट बैंक देखती है, वोट बैंक कहाँ से उसका वोट ज़्यादा आता है, तो अस्सी परसेंट जनसंख्या तो ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है, वहाँ से उसका ज़्यादा वोट बैंक आता है। फिर जो S T, S C, Dalit, O B C और दुनियादारी मिला के सब एक, उसके बाद कुछ बच जाता है तो वो बेरोजगारों को मिलता है। इसीलिए ये सेक्टर पे रोजगार, रोजगार की बात करें और उससे संबंधित योजनाओं की बात करें बहुत कम आता है, चुनिंदा योजनाएं लाई जाती हैं, गवर्नमेंट वोट बैंक के हिसाब से काम करती है, ठीक है। तो वो खैर वो एक अलग चीज़ है, है ना। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पशुपालकों की आय में वृद्धि करना, तो ग्रामीण क्षेत्रों पे विकास करना है तो वहीं भी आप देखेंगे godhannyayyojna, नरवा गरवा घुरुवा बारी वाले जो, जो योजना, सुराजी गांव योजना, वो, वो भी बहुत बड़ी फ्लैगशिप योजना है। तो उसी तरीके से ये godhannyayyojna, इसमें जो पशुपालक हैं, है ना, उनकी आय में वृद्धि करना इसका मुख्य उद्देश्य है। जिसके कैसे आय में वृद्धि होगी मैं बताऊंगा आपको। गांव के गोबर बेच रहे हैं वो लोग, क्या किया जा रहा है, पशु जो गाय गोबर देती है या भैंस जो गोबर देती है उस गोबर को ले जाके गौठानों में बेचते हैं। सरकार खरीद तो रही है, लेकिन सरकार क्या करती है उसका, उसका सरकार को भी तो उससे आय होनी चाहिए ना, नहीं तो सरकार का इंफ्रास्ट्रक्चर तो वेस्ट हो जाएगा, पैसा पब्लिक का वेस्ट होगा। क्या करती है सरकार, वो सारी चीज़ मैं बताऊंगा अभी। देखो आय में वृद्धि होगी उससे, क्यों गो, गोबर खरीद रही है सरकार उनसे, गोमूत्र खरीद रही है सरकार उनसे, दो रुपये प्रति किलो में गोबर खरीद रही है, चार रुपये प्रति, ए, प्रति लीटर में गोमूत्र खरीद रही है। इसके बारे में डिटेल में पिछली वीडियो में बता चुका हूं, जो नहीं देखे हैं वो जाके जरूर देखना। और जितने भी लोग नहीं ज्वाइन किए हैं telegram channel, telegram channel जरूर ज्वाइन करें, इसका स्क्रीनशॉट वहाँ पर मिलेगा। चीज़ें जो जो अपडेट होती रहेंगी मैं उसको अपडेट वहाँ पर शेयर भी करते रहूँगा, इसलिए उससे ज़रूर जुड़ें आप लोग। कम्युनिटी टैब में इसका दिया हुआ है टेलीग्राम का लिंक, कम्युनिटी टैब को क्लिक करें, टेलीग्राम के लिंक से टेलीग्राम चैनल जरूर जरूर ज्वाइन करें, और जो नहीं ज्वाइन कर पा रहे हो बताएं मुझे कमेंट करके। चलो दूसरा है पशुधन की खुली चराई पर रोक लगाकर खरीफ और रबी फसलों की सुरक्षा करना। कल मैं इसको एक वीडियो, पिछले वीडियो में ही या परसों के वीडियो में इसको बोला था जब मैं, कि इन सब चीज़ों का एक उद्देश्य सरकार का ये है कि पशु की खुली चराई पर रोक लगाना। तो कोई किसी ने कुछ कमेंट किया था कि ये इसका उद्देश्य नहीं है इस टाइप का कुछ, क्योंकि अब वो उसमें लिखा नहीं है उद्देश्य में इसलिए, लेकिन पीछे की सोच भगवान उसकी वही है। समझ में आ रहा है आप लोगों को? तो ये जो है ना पशु की खुली चराई पर रोक, अब ये जो ज़बरदस्ती खुले में चर, चरते हैं पशु लोग, घूमते रहते हैं, तो किसी के किसान के खेत में चल देते हैं, अब उसके फसल को ज़बरदस्ती का वो लोग खा देते हैं, तो इससे क्या होता है कि नुकसान बहुत होता है। फिर से किसानों का ही तो नुकसान हुआ। इसको बचाने का लिए एक उद्देश्य है, उसकी उनकी उनको रख रखाव तो सही तरीके से हो जाए, ये भी गवर्नमेंट की इस सब के पीछे की सोच है सरकार की। तो पशुधन की खुली चराई पर रोक लगाकर खरीफ और रबी फसलों की सुरक्षा करना, ताकि ये खुले में चरेंगे पशु लोग फसल वगैरह, तो ये फसल बर्बाद हो जाएगा। तीसरा, द्विफसली क्षेत्र का विस्तार करना, मतलब दो फसल, द्विफसली क्षेत्र, एक खेत में दो बार रबी और खरीफ दोनों मौसम में फसल ले लिया जाता है, तो उससे क्या होता है, किसानों की आमदनी वृद्धि होती है। तो ये दो फसल लेने का जो क्षेत्र है ना, उसको बढ़ाना। हर क्षेत्र में दो फसल नहीं लिया जा सकता, एक ही फसल कई जगह लिया जाता है। दो फसली क्षेत्र को बढ़ाने का ये भी एक उद्देश्य है। उद्देश्य को अच्छे से याद रखना, निम्न में से कौन सा उद्देश्य नहीं है पूछ सकता है बिल्कुल। चौथा उद्देश्य देखो, जैविक खाद के उपयोग को बढ़ावा देकर रासायनिक उर्वरकों के उपयोग में कमी लाना, ये अच्छे से याद रखना। अभी जो खाद है आपके पास, जो पोटास, जो और भी रासायनिक खाद है जो आप खरीदते हैं दुकान से, रासायनिक उर्वरक की दुकान से, वो बहुत ज़्यादा हानिकारक है हेल्थ के लिए। वहाँ पर आप खरीद लेंगे तो आप उसको जब छिड़केंगे किसान ना, जब आप जो भी फसल ये जैसे कि आप मान लो जैसे सब्जी खा रहे हो कुछ या कुछ और चीज़ आप उपयोग कर रहे हो, उसमें पहले से वो जहरीला रासायनिक पदार्थ मिला हुआ है। किसान भी उसको मिलाने के लिए मजबूर है क्योंकि उत्पादन उसी से ज़्यादा होता है। एक तो किसान ऐसे भी आर्थिक रूप से उतने सक्षम नहीं होते कि रिस्क ले सकें। अब उसको डालने से अगर उत्पादन ज़्यादा हो रहा है, अब पब्लिक है, लोगों के हेल्थ पे तो इशू हो रहा है ना, तो उसी को कम करने के लिए उपाय क्या है, ऑर्गेनिक खाद, ऑर्गेनिक खेती जिसको बोलते हैं, वो रासायनिक नहीं होता, वो ऑर्गेनिक होता है। मतलब रासायनिक की अगर बात करें अगर आप, तो वो जो है वो नुकसानदेह है। लेकिन ये जो तकनीक है ना, इसमें क्या किया जाता है मैं बताऊंगा आपको। वर्मी कंपोस्ट जिसको बोलते हैं, खाद को क्या किया जाता है, गोबर एक जगह पे इकट्ठा कर दिया जाता है, गोबर या फिर और अन्य चीज़ों को, उसमें केचुआ छोड़ दिया जाता है। केचुआ छोड़ने से क्या होता है कि वो उसको ऊपर नीचे करते रहता है और एक से डेढ़ महीने के बीच एक बहुत बढ़िया खाद तैयार हो जाता है, जो हेल्थ के लिए एक तो पैदावार बढ़ाता ही है, लेकिन वो हेल्थ के लिए नुकसानदेह नहीं होता है। तो ऐसा खाद तैयार हो जाता है, तो वर्मी कंपोस्ट का उसी लिए यूज़ किया जा रहा है। तो जैविक खाद बोलते हैं उसी को, क्या कहते हैं, जैविक खाद। वो रासायनिक खाद नहीं, वो जैविक खाद है, ठीक, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर ऐसा बोल सकते हैं आप। कि उपयोग को बढ़ावा देना देकर रासायनिक उर्वरकों के उपयोग में कमी लाना, जो रासायनिक उर्वरक जो छिड़के जा रहे हैं उसके उपयोग में कमी लाना। पांचवा, स्थानीय रोजगार उपलब्ध कराना। अब भाई एसएचजी स्व सहायता समूह के लोगों को भी तो रोजगार मिल रहा है। देखो सोसाइटी के माध्यम से गोबर और गौमूत्र की खरीदी की जा रही है, ए, ये जो सोसाइटी के माध्यम से ये जो गोबर वगैरह है उससे कोई चीज़ बनाया जाएगा, अगर वर्मी कंपोस्ट बनाया जा रहा है, सुपर कंपोस्ट बनाया जा रहा है, बताऊंगा आगे, उसको बेचा जा रहा है किसके माध्यम से, ये सोसाइटी के माध्यम से लोगों को रोजगार मिल रहा है कि नहीं? आप गोबर को लाओगे, उस गोबर से बिजली बनाई जा रही है, प्राकृतिक पेंट बनाया जा रहा है, तो ग्रामीण के क्षेत्रों को, गाँव के क्षेत्र लोग बाहर नहीं जा सकते हैं, इतना पैसा नहीं होता है कि बाहर जाएंगे वो लोग और वहाँ कमाएंगे, फिर ज़्यादा पैसा भी कमाना पड़ेगा। गाँव का गाँव में रह के भी कैसे उन लोग को एक छोटा सा इंडस्ट्रियल पार्क डेवलप करके दिया जा सके, तो ये भी इसकी योजना है। इससे काम मिल रहा है वो लोग को, काम मिल रहा है तो उसके उनके आमदनी में वृद्धि हो रही है। एक तो कलेक्शन का काम मिल रहा है, फिर उसके बाद एक छोटा सा गोठान टाइप का निर्मित कर दिया गया है, उसमें प्राकृतिक पेंट बनाया जा रहा है और उसमें क्या किया जा रहा है, प्राकृतिक पेंट के साथ साथ क्या किया जा रहा है, वर्मी कंपोस्ट बनाया जा रहा है, उसमें भी लोगों को रोजगार मिल रहा है। स्व सहायता समूह में महिलाओं को रोजगार मिल रहा है क्योंकि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में महिलाओं को डाला जा रहा है। महिलाओं में बचत की मात्रा भी ज़्यादा रहती है। स्व सहायता समूह पढ़ाया हूँ, देख लेना, वीडियो बना हुआ है। तो इस तरीके से डेवलप किया जा रहा है, वुमेन एम्पावरमेंट को भी बढ़ावा दिया रहा है। तो स्थानीय रोजगार उपलब्ध होगा, भूमि की उर्वरता में सुधार होगा। देखो, रासायनिक खाद जितना ज़्यादा आप भूमि में यूज़ करेंगे, रासायनिक खाद से भूमि की उर्वरता में कमी आती है, आपका पैदावार तो बढ़ जाएगा लेकिन पब्लिक हेल्थ भी उससे इशू हो रहा है, मतलब लोगों के हेल्थ पे भी उसका नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है, पहला चीज़। दूसरा चीज़ आपका क्या हो रहा है यहाँ पर, उसकी जो खाद, खाद जो आपका उर्वरता है, है ना, वो भी कम होती जा रही है। दूसरा तीसरा फसल लेंगे ना तो पैदावार कम हो जाएगा उसमें, तो इससे भी कम हो जाएगा, तो इसको भी सुधार करना भी इसका एक उद्देश्य है। विष रहित खाद्य पदार्थों की उपलब्धता, मतलब विष रहित खाद्य पदार्थ कौन से, रासायनिक जो आपको लिक्विड जो मार्केट में आपको मिलेगा, तो उसको खत्म करना, उसको कम करना और जैविक खाद की को बढ़ाना ताकि लोगों का जो हेल्थ है वो ज़्यादा खराब ना हो, ये भी एक उद्देश्य है। सुपोषण को बढ़ावा देना, पब्लिक हेल्थ अच्छा रहेगा, सुपोषण ऑलरेडी बढ़ेगा, कुपोषित नहीं होंगे लोग, तकलीफ नहीं होगा, बीमार कम पड़ेंगे, आपका पैसा कम खर्चा होगा। सुपोषण को बढ़ावा देना। ये आठ पॉइंट में मैंने इसको समराइज किया है, इसके जो उद्देश्यों को टुकड़े टुकड़े में बांट के इसको अच्छे से पढ़ लेना, ये एकदम इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखना, उद्देश्य सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। लाभार्थी गाय पालने वाले पशुपालक को, को इसका लाभ मिलेगा क्योंकि उन लोगों से ही गोबर खरीदा जाएगा, गोबर खरीदने के बाद गोमूत्र खरीदा जाएगा, गोमूत्र खरीदने के बाद उसको फिर वो सब वर्मी कंपोस्ट, प्राकृतिक पेंट, ये सब बनाया जाएगा। वो कंपोस्ट क्रांति, यही इसको ध्यान रखना, कंपोस्ट क्रांति नामक शब्द, ये देखो कंपोस्ट क्रांति क्या है, गोबर से वर्मी कंपोस्ट का उत्पादन को ही कंपोस्ट क्रांति बोला जा रहा है। गोबर को ले लेती है सरकार, एक जगह पे गोठानों में ऐसा बना रहेगा, छोटा छोटा टैंक टाइप का बना रहता है, उस गोठान में उस गोबर को एकत्र करेंगे, एकत्र करने के बाद केंचुआ छोड़ दिया जाता है, केंचुआ क्या करता है, उसको रिसाइकल कर करके, मतलब ऊपर नीचे हो होके उसको क्या करता है, सड़ा देता है, सड़ाने के बाद वो खाद का रूप ले लेता है और उसको क्या किया जाता है, आपको जब लगाएगा ना तो उसको उर्वरक के रूप में छिड़क दिया जाता है, उससे पर्यावरण का नुकसान भी नहीं होता है, नंबर एक। दूसरा, वो स्मेल भी नहीं आता है, बदबू भी नहीं आती है उसमें, पर्यावरण का नुकसान उससे नहीं होता है।
अब बदबू आएगा तो पर्यावरण का भी तो नुकसान है, उससे कभी नुकसान नहीं होता है, मिट्टी की उर्वरक क्षमता भी बड़े बनी रहती है। ये सबसे बेस्ट खाद माना जाता है, बहुत अच्छा खाद माना जाता है। आप घर में भी बना सकते हो इसको, एक डेढ़ महीना समय लगता है इसमें। वर्मी कंपोस्ट का विक्रय मूल्य कितना है? इसी वर्मी कंपोस्ट का जो गोबर खरीद के गोठान में बनाया जा रहा है उसको सरकार बेचती है, वहां गोबर आपसे खरीदेगी, वहां पर उसको प्रोसेसिंग करेगी, वर्मी कंपोस्ट बनाएगी, उससे रोजगार मिला लोगों को, क्योंकि लोगों को तो हायर करके वहां पर वर्मी कंपोस्ट बनाया जा रहा है ना, स्व सहायता समूह के लोगों को तो बनाएगी और वर्मी कंपोस्ट को बेचेगी। बेचेगी तो क्या दस रुपए प्रति किलो में बेचेगी। गोबर कितने रुपए प्रति किलो में खरीद रहा है? दो रुपए प्रति किलो में। उसको प्रोसेसिंग करके वर्मी कंपोस्ट बना रही है और सरकार कितने में बेच रही है? दस रुपए प्रति किलो में। फायदा तो है ना, सरकार को भी तो खर्चा निकलना चाहिए गोठान का। ऐसी कोई भी योजना सरकार अगर बनाएगी जिससे उसका उसी का खर्चा नहीं निकलता हो तो सरकार माइनस में चल देगी, फिर तो फ्री में ही बांटना चाहिए। तो वो ऐसा नहीं करती है सरकार, उससे कुछ ना कुछ क्या होना चाहिए, आमदनी होना चाहिए, लोगों को भी रोजगार मिल जाए। एक काम दो काज बोलते हैं ना, प्रचा ऐसा कहावत प्रचलित है उसी तरीके से मतलब। तो ये कंपोस्ट का विक्रय मूल्य दस रुपये प्रति किलो है, याद रखना इसको। उत्पादन बाईस लाख पाँच हजार एक सौ अड़तीस क्विंटल का उत्पादन हुआ है इकतीस जनवरी 2023 के डेट में, नया आंकड़ा है एकदम, याद रखना। बाईस लाख पाँच हजार एक सौ अड़तीस क्विंटल वर्मी कंपोस्ट का उत्पादन हुआ है, दस रुपये प्रति किलो इसका विक्रय मूल्य है। सुपर कंपोस्ट छह रुपये प्रति किलो के दर से क्या करती है, सुपर कंपोस्ट को बेचती है। सुपर कंपोस्ट क्या चीज है, वर्मी कंपोस्ट और सुपर कंपोस्ट में क्या अंतर है? सुपर कंपोस्ट क्या होता है, कचरा जो होता है ना आपका, खाद्य पदार्थ एक गीला कचरा होता है, एक सूखा कचरा होता है, उसको एक जगह एकत्र कर दिया जाता है। एकत्र करने के बाद एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक कचरा डाला जाता है। नीचे वाला जो कचरा है वो पंद्रह से बीस दिन में डिकम्पोज हो जाता है, अपघटित हो जाता है। उसके बाद सड़ने के कारण, उस सड़न के कारण भी एक वर्मी कंप, एक वर्मी कंपोस्ट नहीं बोलते उसको, सड़न के कारण भी एक खाद का रूप ले लेता है वो, वो कहलाता है क्या, सुपर कम, सुपर कंपोस्ट कहलाता है। वर्मी कंपोस्ट और सुपर कंपोस्ट में अंतर समझ में आया। इसमें केचुआ वगैरह यूज होता है वर्मी कंपोस्ट में, इसमें केचुआ वगैरह की कुछ यूज नहीं होता, सड़ा हुआ कचरा रहता है वो। अब इसमें बदबू आएगा, इससे पर्यावरण का नुकसान होता है थोड़ा, इससे नहीं होता है वर्मी कंपोस्ट से। सुपर कंपोस्ट से थोड़ा पर्यावरण का नुकसान होता है, बदबू आएगा, स्मेल आएगा, वो सब चीज़ से कीड़े वगैरह पनपेंगे। वर्मी कंपोस्ट में कीड़ा वगैरह ज़्यादा नहीं पनपेगा। यहाँ पर आएगा छः रुपये प्रति किलो के दर से इसको बेचा जा रहा है वर्मी कंपोस्ट को। इसका उत्पादन पाँच लाख पचास हज़ार आठ सौ बैसठ क्विंटल, लेकिन कचरे का भी उपयोग हो जा रहा है, आप एक तरीके से भी बोल सकते हैं। तो इकतीस जनवरी 2023 के आंकड़े के हिसाब से पाँच लाख पचास हज़ार आठ सौ बासठ क्विंटल जो है वो सुपर कंपोस्ट का भी उत्पादन गोठानों के माध्यम से किया जा रहा है। अब आप देखो आपसे गोबर खरीद के क्या क्या कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक। सुपर कंपोस्ट प्लस ये वही है, थोड़ा सा इसका अपग्रेडेड मॉडल, छः रुपये पचास पैसे मतलब साढ़े छः रुपये के हिसाब से इसको खरीद रहा है, प्रति किलो का रेट है ये, याद रखना इसको। इसका उत्पादन हुआ है अट्ठारह हज़ार नौ सौ चौबीस क्विंटल।
तो ये तीनों चीज़ें गोबर बनाई जा रही है वहाँ पर गोठानों में। और क्या किया जा रहा है इस योजना के अंतर्गत, सारे प्रावधान मैं बता रहा हूँ आपको डिटेल में, एकदम बिल्कुल निश्चिंत होके, इससे ज़्यादा इसमें मेरे ख्याल से कुछ नहीं है इसमें, ठीक। तो याद रखना इसको। अब इसमें क्या किया जाएगा, इसको सोसाइटी के माध्यम से किसानों को उपलब्ध कराया जाएगा रियायती दर पर, इस पर कुछ छूट वगैरह भी देके किसानों को उपलब्ध करा दिया जाएगा इससे। अब रासायनिक खाद आप जब दुकान में लेने जाएंगे तो उसका भी तो रेट बहुत ज़्यादा रहता है, तो उससे कम खेत पे छूट देके आपको किसानों को उपलब्ध इसमें कराया जा रहा है, ठीक है। चलो, गोबर से बिजली और प्राकृतिक पेंट अब ये भी बनाया जा रहा है। तो वर्मी कंपोस्ट बना दिया, सुपर कंपोस्ट बना दिया, सुपर कंपोस्ट प्लस बना दिया, और क्या बना रहा है, और बना रहा है बिजली और प्राकृतिक पेंट भी बना रहे हैं। बिजली तो एमओयू में एमओयू साइन किया गया है, है ना, एमओयू साइन किया गया है Kumarappa national paper institute Jaipur, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय, खादी एवं ग्रामोद्योग विभाग, एमएसएमई मंत्रालय जो है ना, मैं एमएसएमई मंत्रालय के खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड और छत्तीसगढ़ गौ सेवा आयोग। बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, पढ़ लेना अच्छे से। क्या गोबर से बिजली और प्राकृतिक पेंट बनाने के लिए किससे किससे एमओयू किया गया है, किससे किससे किया गया है एमओयू बताओ। Kumarappa national paper institute Jaipur से और किसके बीच, भारत सरकार के एमएसएमई मंत्रालय के खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड और छत्तीसगढ़ गौ सेवा आयोग, इन तीनों के बीच एमओयू हुआ है कि यहाँ पर कैसे बनाया जाएगा। यहाँ पर ये कुमारप्पा नेशनल पेपर इंस्टीट्यूट से सीखा जाएगा, ट्रेनिंग के लिए भेजा जाएगा, वहाँ से सीख के आएंगे ये सब चीज़ें, ये सब चीज़ फिर ये सब सीख के वहाँ पर ट्रेनिंग मिल जाएगा, वो लोग तो बिजली बनाएंगे, प्राकृतिक पेंट बना रहे, बनाने का काम भी हो रहा है, ठीक। तो बारह जिलों में कुल तेरह इकाई अभी तक इंस्टॉल हो चुकी है, संचालित है अभी। बारह जिले में तेरह ऐसे गोठानों में इकाई बनाई जा रही है, वहीं पर प्राकृतिक पेंट बनाया जाता है और वहीं पर क्या बनाया जाता है, बिजली बनाया जाता है। तो बारह जिले में तेरह इकाई अभी तक इंस्टॉल हो चुकी है, संचालित हो चुकी है और उनतीस ठो गौठान और प्रस्तावित हैं जो में जिसमें इस तरीके का काम किया जाएगा। हर गोठान में नहीं किया जा रहा है, यहाँ पर बारह जिले में तेरह इकाई ऐसी संचालित की जा रही है, यूनिट ऐसा बनाया जा रहा है यहाँ से सीख के कि वहां से प्राकृतिक पेंट बनाया जाएगा और वहां से क्या बनाया जाएगा, बिजली बनाया जाएगा, ये सब। और एक सौ ए, तेरह इकाई संचालित है, तेरह यूनिट और उनतीस यूनिट और उनतीस गोठान में और इंस्टॉल किया जाएगा। तो ये याद रखना, फिर टोटल कितना हो जाएगा, उनतीस और तेरह जोड़ लेना है तीनों, बारह और दो दो चार, टोटल बयालीस हो जाएगा, ठीक है। बारह जिलों में कुल तेरह, ये हो गया। गोठानों में दाल मिल, और क्या बनाया जा रहा है वहां पर, गोठानों में दाल मिल बनाया जा रहा है, दाल मिल। अब ये जब आपका बिजली बन गया तो इस बिजली का उपयोग भी तो कहीं पे होगा ना, तो वहीं पे दाल मिल बना दिए। ये सब जो छोटा छोटा मिल देखते हैं उसमें सबसे ज़्यादा खर्चा किसका रहता है, बिजली का है, बिजली बिल बहुत आता है इसमें।
एक फेस में होता नहीं, थ्री फेस कनेक्शन लेना पड़ता है, थ्री फेस कनेक्शन में बिजली बिल भयानक आता है। तो ये बिजली बिल, अब यहाँ पर ये बिजली तो ये इसी चीज़ से डेवलप कर रहा है, उस बिजली को यूज़ करने के लिए दाल मिल बनाया जा रहा है। एक सौ संतानवे ठो दाल मिल डेवलप किया जा चुका है। अब दाल मिल बनाएगा तो यहाँ के लोगों को फिर रोजगार मिलेगा। दाल वाल पिसवाने जाओगे आप, पैसा दोगे ना, फिर रोजगार मिल गया, पैसा मिल रहा है लोगों को। तेल मिल भी बनाया जा रहा है, एक सौ इकसठ तेल मिल, दाल मिल और तेल मिल, ये दोनों याद रखना। गोबर बेचकर आय अर्जित किया जा रहा है, पैंतालीस दशमलव है, गोबर बेचकर आय अर्जित करने वालों में पैंतालीस दशमलव एक नौ प्रतिशत जो है वो महिलाएं हैं, मतलब पुरुषों के साथ कदम से कदम मिलाकर महिलाएं चल रही हैं। 45.19% महिलाएं हैं जो गोबर बेचकर आय अर्जित कर रही हैं, अपने घर का खर्चा चला रही हैं। ठीक है, 31 जनवरी 2023 के कंडीशन में दो सौ छह दशमलव चार नौ करोड़ गोबर का खरीदारी किया जा चुका है सरकार के द्वारा, दो सौ छह दशमलव चार नौ करोड़। ठीक है, तो ये था godhannyayyojna पूरा कंप्लीट। इससे संबंधित ही अटैच करके जो पिछले वीडियो में बताया था मैं, गोमूत्र कितना खरीदा गया है, बिक्री हुआ है, गोबर वाला भी बताया था उसके पिछले वीडियो में, वो सारा चीज़ भी इसी के अंतर्गत एडिशन हो जाता है, वो इसी का डाटा है एक तरीके से मान के चलो, godhannyayyojna के तहत ही पूरा शामिल हो जाता है। और भी जो योजनाएं बताते जा रहा हूँ धीरे धीरे करके अपडेट करते जाना, ध्यान रखना इसको पूरे तरीके से। godhannyayyojna को मैंने कवर करवा दिया है APDATED फॉर्म में। यहाँ पर देखो 31 जनवरी 2023 का ये आंकड़ा है। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी, है ना। एग्ज़ाम कभी भी आ सकता है, अच्छे से तैयार रहो। पिछले पूरे वीडियो को नहीं देखे हो तो और रिवीजन कर लेना, और एक बार पढ़ना है तो नया बैच अगर आया है तो वो ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर लेना, व्हाट्सएप में कांटेक्ट कर लेना मुझसे। ठीक है, ऑफिस का नंबर दे दूंगा, वहाँ से ज्वाइन कर लेना। नहीं ज्वाइन कर सकते इसको अच्छे से पढ़ो, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये जो मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ आप लोग को कैसा लग रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।